हेलो स्टूडेंट्स, यस बेटा, आज हम करेंगे हमारा चैप्टर नंबर ट्वेंटी। यस देखिए क्या है, एनर्जी सेविंग। एनर्जी सेविंग क्या होती है? एनर्जी क्या होती है? ऊर्जा। सेविंग मतलब बचाना। हम लोग कैसे एनर्जी को सेव कर सकते हैं, कैसे जो हमारी पावर्स हैं उनको क्या कर सकते हैं, चेज कर सकते हैं। यस देखिए, energy, energy is the capacity of a system to do work. Energy क्या होती है? वो ऊर्जा होती है, जो वो कैपेसिटी होती है किसी भी सिस्टम की, जिससे वो क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। ठीक है, energy has a number of forms. Energy क्या होती है? अलग अलग टाइप्स में होती है। ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे solar energy, heat energy, wind energy, ये क्या है, अलग अलग एनर्जी के टाइप्स हैं। Give, given below are some pictures that show the different form of energies. आपको नीचे कुछ पिक्चर्स दी हुए हैं, इसमें आपको क्या है, अलग अलग टाइप की एनर्जी बताई हुई है। Can you name them, क्या आप उनके नेम बता सकते हो? यस, और आपको यहाँ पे हेल्प बॉक्स दिया हो, उसकी हेल्प ले सकते हैं। फर्स्ट देखिए, फर्स्ट क्या है बेटा हमारा, फर्स्ट है सोलर एनर्जी। सोलर एनर्जी कौन सी होती है? सोलर एनर्जी होती है वो हमें किससे मिलती है? सोलर मतलब सोलर एनर्जी होती है वो हमें मिलती है सूरज से, तो इसे हम सौर ऊर्जा भी जैसे कहते हैं। ठीक है, तो ये एनर्जी हमें किससे मिलती है? सूरज से, with the help of sun. Next है विंड एनर्जी। विंड एनर्जी क्या होती है? विंड एनर्जी होती है पवन, मतलब वायु एनर्जी। ठीक है, वायु ऊर्जा, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, जो एयर होती है, जो पवन होती है, उसकी हेल्प से क्या करते हैं, एनर्जी को बनाते हैं। इसमें क्या होते हैं, बड़े बड़े टब, टर्बाइन होते हैं, बड़े बड़े पंखे होते हैं जो घूमते हैं और क्या करते हैं, एनर्जी को, इलेक्ट्रिक एनर्जी को वो क्या करते हैं, जनरेट करते हैं, जिसे हम लोग क्या कर लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं। नेक्स्ट है हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी। हाइड्रो का मतलब होता है बेटा पानी, इलेक्ट्रिक जो electricity and energy. Hydro electric energy होती है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, पानी से क्या बनाते हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी बनाते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे बांध होते हैं बड़े बड़े, जो पुल्स वगैरह होते हैं, वहाँ पे क्या करते हैं हम लोग पानी को स्टोर करते हैं, उन्हें क्या करते हैं, उस पानी से हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी जनरेट करते हैं, जिसे हम कहते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी। नेक्स्ट है electricity, electric energy. Electric energy कौन सी होती है? जो सिंपल जो बिजली की एनर्जी होती है, जो इलेक्ट्रिक एनर्जी हमारे घरों में आती है, वो कौन सी एनर्जी होती है? Electric energy. Next क्या है? Heat energy. Yes, heat क्या होता है बेटा? हीट होती है गर्मी। ठीक है, हीट एनर्जी किसको, किस चीज़ से होती है? जो गर्मी से पैदा हो। ठीक है, अब हीट एनर्जी कब मिलेगी? जब हम लोग क्या करेंगे, अ, कोई भी चीज़ जलती है तो उससे कौन सी एनर्जी पैदा हो जाती है? Heat energy. जैसे कोयला वगैरह जलाएंगे तो उससे कौन सी एनर्जी पैदा होगी? Heat energy. Next है मैग्नेटिक एनर्जी। मैग्नेटिक एनर्जी कौन सी होती है? जो मैग्नेट्स की वजह से होती है, जो चुंबकों की वजह से होती है। इसमें क्या होता है, मैग्नेटिक एनर्जी के अंदर इलेक्ट्रिक चार्ज क्या करते हैं? मूव करते हैं। इलेक्ट्रिक चार्ज होते हैं इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन्स, ठीक है। जब इलेक्ट्रिक चार्ज मूव करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं, तो वो एक एनर्जी बनाते हैं। उस एनर्जी को हम लोग क्या कहते हैं? मैग्नेटिक एनर्जी, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है बेटा, क्विक रिस्पॉन्स बताना है इसमें आपको, ठीक है। देखिए टिक द करेक्ट ऑप्शन, आपको करेक्ट ऑप्शन पे टिक करना है। फर्स्ट क्या है, what is the correct way to washing a car. आपका करेक्ट वे बताना है कि कौन सा करेक्ट वे है जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, कार को धो सकते हैं। यस, देखिए या तो आप पाइप का यूज़ करके उस पर पानी डाल सकते हैं या फिर बकेट में पानी लेकर उसको क्या कर सकते हैं, साफ कर सकते हैं। तो इसमें क्या आएगा कि हम लोग बकेट का यूज़ करके क्या कर सकते हैं, उसको क्लीन कर सकते हैं, साफ कर सकते हैं। सेकंड है which electric device save most energy. कौन सा इलेक्ट्रिक डिवाइस है वो ज़्यादा एनर्जी को क्या करता है, सेव करता है, ज़्यादा एनर्जी बचाता है। यस, फर्स्ट है पंखा एंड सेकंड क्या है, एसी। तो क्या आएगा, पंखा, क्योंकि पंखे में जो एनर्जी होती है वो कम यूज़ होती है और एसी में कैसी एनर्जी ज़्यादा यूज़ होती है, ठीक है। नेक्स्ट है what is the most effective way to light a home. कौन सा जो वे है, कौन सा जो तरीका है जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने घर को लाइट कर सकते हैं, रोशन कर सकते हैं, ठीक है। तो कौन सा है, या तो आप बल्ब यूज़ कर सकते हो सेकंड, या फिर आप कैंडल यूज़ कर सकते हो। अगर कैंडल यूज़ करेंगे तो उससे आप सारे घर को तो रोशन नहीं कर सकते, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, बल्ब का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बल्ब क्या करता है, काफ़ी ज़्यादा सरफेस पे क्या करता है, एनर्जी को स्प्रेड करता है, बिखेरता है लाइट को। नेक्स्ट है which is the best way to save water while washing dishes. कौन सा जो अच्छा तरीका है जिससे हम क्या कर सकते हैं, पानी को सेव कर सकते हैं बर्तन धोते वक्त। फर्स्ट क्या है, जिसमें आप या तो जो टैप है आपकी वो खुली रखकर क्या कर सकते हैं, बर्तन धो सकते हैं। सेकंड, आप पानी भरकर और थोड़े से पानी के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, कम पानी के साथ उसको क्या कर सकते हैं, वॉश कर सकते हैं। अब नीचे देखिए ग्रो योर नॉलेज के अंदर sound energy is a form of energy that is associated with the vibration of matter. Sound energy कौन सी एनर्जी होती है? साउंड एनर्जी ऐसी एनर्जी होती है जो कब बनती है, जब वाइब्रेशन होती है। किसी भी चीज़ में जब वाइब्रेशन होती है तो उस वाइब्रेशन की वजह से जो एनर्जी पैदा होती है वो कौन सी होती है, sound energy. Booster the short के अंदर देखिए, what do you do to save electric energy. आप क्या कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी को बचाने के लिए? यस, क्या कर सकते हैं, turning off a lights when we when you leave the room. हम क्या कर सकते हैं, लाइट को बंद कर सकते हैं जब हम कहाँ जाएं, रूम से बाहर जाएं। तो ये बेटा ये आपका जीके का लेसन है, ये आप अपनी फेयर अपनी जो बुक के अंदर क्या करेंगे, इसको राइट करेंगे एंड क्या करेंगे, लर्न करेंगे, ठीक है बेटा। Thanks and have a very great day. Thank you.